नमस्कार, स्वागत है आप सभी का सक्सेस स्टेप्स के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे साउथ चाइना सी में स्थित नाइन डैश लाइन के बारे में। हम देखेंगे यह जो लाइन नाइन डैश लाइन है, इसकी जो सीमा है किन किन देशों से लगती है तथा यह जो नाइन डैश लाइन है यह प्रेजेंट टाइम में न्यूज में क्यों है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं नाइन डैश लाइन से जुड़े हुए कौन-कौन से इम्पॉर्टेंट फैक्ट बन सकते हैं। तो सबसे पहले आप याद देखिए, यह जो नाइन डैश लाइन है यह स्थित कहाँ है, तो यह साउथ चाइना सी यानी कि दक्षिण चीन सागर में आपको मिलेगी। यह नाइन डैश लाइन जो कि एक काल्पनिक रेखा है, इस रेखा को सीधे रूप से न खींचकर नौ डैश में पूरा किया गया है, इसी कारण से इसका नाम पड़ा है नाइन डैश लाइन। तो आइए इसको मैप में देख लेते हैं। तो मैप में आप देख रहे हैं यह साउथ चाइना सी का मैप और इसी साउथ चाइना सी में ही नाइन डैश लाइन आपको मिलेगी। यहाँ पे देख रहे हैं एक डैश है, ये सभी जो डैश खींचे गए हैं नौ डैश यहाँ पे आपको मिलेंगे। तो ये सभी जो नौ डैश हैं इसी को कहा जाता है नाइन डैश लाइन तथा ये सभी जो हैं साउथ चाइना सी में स्थित है तथा इस, इस पूरे टेरिटरी को जो है चाइना क्लेम कर, करता है। मतलब कि जो नाइन डैश लाइन की टेरिटरी है इस सभी भूभाग जो है टेरिटरी को नाइन डैश लाइन की चाइना क्लेम करता है, जो कि एक विवाद का विषय है। तो आइए इसे देख लेते हैं और विस्तार से। तो आपको पता होगा जो दक्षिण चीन सागर है, जो साउथ चाइना सी है, इसकी जो सीमा है किससे लगती है, तो Philippines, Taiwan, Vietnam, Malaysia, Brunei, Indonesia और सिंगापुर से। तो जो आप याद रखिएगा जो आधिकारिक समुद्री क्षेत्र है, जो साउथ चाइना सी का आधिकारिक समुद्री क्षेत्र है वह फिलीपींस से भी लगता है, ताइवान से भी लगता है, वियतनाम से भी लगता है, ब्रुनेई से लगता है, इंडोनेशिया, मलेशिया और सिंगापुर से लगता है, जिस कारण से यह जो रेखा है अंतर्राष्ट्रीय विवाद का कारण बनी हुई है। तो ये सभी देश भी आप याद रखिएगा कि ये सभी देश इस नाइन डैश लाइन विवाद से जुड़े हुए हैं। तो मैप में भी मैंने आपको बता दिया, यह है साउथ चाइना सी का मैप और इसी में आपको मिलेगी नाइन डैश लाइन। यहाँ पे आप देख रहे हैं सभी जो डैश है इसी को कहा जाता है नाइन डैश लाइन तथा इस पूरे नाइन डैश लाइन को क्लेम करता है कौन, तो चाइना कहता है कि यह उसका एरिया है। इसके बाद क्या है फैक्ट, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं अंतर्राष्ट्रीय नियमों के अनुसार जब कोई देश किसी समुद्र के साथ सीमा बनाता है तो उस समुद्र का जो 200 मील तक का क्षेत्र होता है उस देश की आधिकारिक संपत्ति मानी जाती है। मतलब उस 200 मील तक के क्षेत्र में जिस देश की सीमा लगी होती है उस समुद्र से, इस 200 मील तक जो क्षेत्र देश होता है वह उस क्षेत्र में 200 मील तक के क्षेत्र में समुद्र के अपना व्यापार कर सकता है, अपना कुछ भी शोध कर सकता है। बहुत सारे जो व्यापारिक कार्य होते हैं वे सभी देश कर सकते हैं जिनकी सीमा लगती है उस समुद्र से 200 मील तक की, तथा वे उन देशों की संपत्ति भी माने जाते हैं। वो जो 200 मील का एरिया होता है समुद्र का, वे उस देश की संपत्ति भी माने जाते हैं। इसके बाद जो नाइन डैश लाइन है, इन देशों के मतलब जो नाइन डैश लाइन है इन देशों के इस 200 मील के क्षेत्र से होकर गुजरती है। मैंने जैसे आपको बताया, मान लीजिए साउथ चाइना सी है तो इसमें से जो नाइन डैश लाइन खींची गई है तो इन देशों की सीमा जो है इस नाइन डैश लाइन से लगती है। मतलब जो मैंने आपको देश बताए थे तो उन सभी देशों की जो सीमा है यह लगती है इस 200 मील मतलब क्षेत्र से होकर गुजरती है। तो इसी कारण से जो है यह विवाद का विषय है। यह जो लाइन है दक्षिणी चीन सागर के कुल भाग का 80% इस पर चीन का कब्जा है। मतलब जो चीन है इस लाइन के 80% भूभाग पर कहता है कि वह उसका एरिया, मतलब जो साउथ चाइना सी में आपकी नाइन डैश लाइन इस पर चीन कहता है कि उसका जो 80% तक का एरिया है वह चीन का एरिया है, जिससे मतलब जो चीन है वह कुल सागर के 80% भूभाग पर अपना अधिकार घोषित करता है, जो कि एक विवाद का विषय बना हुआ है। चूँकि यह जो लाइन है <clears throat> सभी देशों की 200 जो समुद्री मील है उससे होकर गुजरती है, तो इस हिसाब से जो है इन सभी देशों का इस पर अधिकार बनता है बराबर का। परंतु जो चाइना है वह कहता है कि 80% जो इसका एरिया है वह उसका एरिया है, तो इसे आप याद रखिएगा। इस दावे को और कंफर्म करने के लिए जो चीन है वह कहता है कि लगभग 3000 वर्ष पहले जब चीन में राजाओं का राज था तो उस समय का हवाला देता है चीन, कहता है तो वह कहता है कि उसका इस सागर पर ऐतिहासिक अधिकार है। चीन का कहना है कि दक्षिण चीन सागर में सभी टापू उसके हैं और टापुओं के आसपास के जो 200 मील तक के समुद्री क्षेत्र हैं उस पर भी उसका अधिकार है, जो कि लगभग उस समुद्र का साउथ चाइना सी का 80% एरिया कवर करते हैं। मतलब चाइना कहता क्या है कि जो साउथ चाइना सी है उसमें जितने भी टापू हैं और उस टापुओं के आसपास का जो 200 मील समुद्री क्षेत्र है वह उसका एरिया है। तो, तो मतलब यही है, एक विवाद का विषय बना हुआ है साउथ चाइना सी में, यानी कि दक्षिण चीन सागर में। तो आप इसे याद रखिएगा। यहाँ पे आप देख रहे हैं जो फिलीपींस है, फिलीपींस इस सागर के 200 मील क्षेत्र पर अपना दावा करता है, जिसे अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय ने भी मान्यता दी है। परंतु चीन अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के इस फैसले को नहीं मानता है और कहता है कि वह जो एरिया है वह फिलीपींस का नहीं है, बल्कि इसका जो 80% एरिया है साउथ चाइना सी का वह पूरा चीन का है। इसी कारण से फिलीपींस और चीन के मध्य इसका विवाद बना हुआ है। इसके साथ ही यह जो नाइन डैश लाइन है मैंने आपको बताया था, यह विवाद का इस नाइन डैश लाइन विवाद का जो संबंध है चीन से है, वियतनाम से है, फिलीपींस से है, ताइवान से है, मलेशिया से है, ब्रुनेई से है, इंडोनेशिया से है और सिंगापुर से है। तो ये देश सभी इंपॉर्टेंट है, ये सभी देश जो हैं नाइन डैश लाइन विवाद से जुड़े हुए हैं, तो इन्हें आप याद रखिएगा। इसके बाद दक्षिण चीन सागर जिसमें नाइन डैश लाइन खींची गई है उसका कुल क्षेत्रफल लगभग 35 लाख वर्ग किलोमीटर है। मतलब जो दक्षिण चीन सागर है उसका कुल आपको क्षेत्रफल मिलेगा 35 लाख वर्ग किलोमीटर, जिसपे जो है इसके 80 परसेंट एरिया पर चीन कहता है कि वह उसका एरिया है, यानी मतलब चीन जो है इसके पूरे 80 परसेंट विभाग पर अपना अधिकार बताता है। तो यही है विवाद का कारण, तो आप इसे ज़रूर याद रखिएगा। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.